सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन को प्रेस कीजिए यह बिल्कुल फ्री है इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ कि आप कैसे डिफरेंशिट कर सकता है क्या यह मेल है यह फिमल लियून टेट्ट्र है इस इस नहीं हम उल्कुलियो आपके लिए आपके लिए बहुत इंफर्मेटिव हो और अगर इस फ्रेस को ब्रीट करना चाहता है है तो भी एक लिए बहुत इंफर्मेशन देग जाए बाता चैनल तो वीडियो को पूरा देखना तो शिचांट करते हैं तो फैला है फिश इंफर्मेशन नियोन ट्रेटर इस बहुत हाड़ी टाइप का फिश है और यह बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा एक चोईज है और हविश इस फिश को रखते है मेंली प्लांटेट टैंक विकॉर्स आप इस ब्राइट ब्लू कॉलर जो अच्छा लगता प्लांटेट टैंक में तो होबिश इस फिश को मेंली प्लांटेट टैंक में ही रखते है तो हमारा इस टॉपिक का फास्ट पॉइंट है बेली से मतलब आप फिश का बेली देखके कैसे समझ सकते क्या मेल है या फिमल नियोन ट्रेटर है मेली जो फिमल होता है नियोन ट्रे क्यों होता है because up to due to the presence of egg मतलब जो फिमेल है उसका पेट में अंडर रहता है इसलिए वो राउंड़ टाइप का और मेल का जो पेट होता है वो श्लाइमी टाइप का होता है अज का मेरा नंबर टू पॉइंट होराइजॉंटल ब्लु स्ट्राइप तो अबसर्ब दा होराइजॉंडल ब्लु लाइन गाट सर्ण अलाउंग दा बौड़ी अप्टा फिश अब देख सकते वीडियो में एक व्यूराइजॉंडल ब्लु कलर का लाइन जो फिश का मतलल हो करता है उसका बॉड़ी से जो मेल होता है उसका वह लाइन स्ट्रेट होता है और जो फिमेल होता है उसका थोरा से कर्व होता है मतलब स्लाइडली कर्व होता है तो अज हमारा जो टॉपिक है उसका लास्ट पॉइंट है नमबर थ्री है जो चेजिंग वेवियर the fish that is performing dance around another is male this fish will also chase the female around the aquatic plant by observing this you can also tell whether it is male or female मतलब जो male होता है तो female को chase करता है by observing this आप easily समझ सकते क्या ये male है और differentiate कर सकते है कौन male है कौन female है तो ये हमारा last point और अगार आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like share and subscribe कर देना और चैनल को भी subscribe कर देना बस इतना ही thank you मिलते है नेक्स्ट वीडियो में